नगर पालिका प्रशासन समेत जनप्रतिनिधियों की अनदेखी से इन दिनों दिग्रस शहर की जनता न सिर्फ खस्ताहाल पुराने पुल की समस्या के साथ बल्कि अब पुल पर डेरा जमा कर खड़े मवेशियों और पुल के करीब फैली गंदगी से जूझ रही है। इसके अलावा मोतीनगर सहित परिसर के विभिन्न इलाकों की नीतियों में और नदी किनारे गंदगी का अंबर लगा हुआ है, जो कि जनता के स्वास्थ्य के मद्देनजर खतरे का सबब बन रहा है। पेश है ये रिपोर्ट। केंद्र सरकार से लेकर राज्य सरकार द्वारा शहर, गांव और कस्बों में साफ सफाई और स्वच्छता के प्रति जागरूकता के लिए विभिन्न अभियान जारी है। इसके लिए महानगर पालिका, नगर निगम, नगर परिषद, ग्राम पंचायत आदि स्थानीय स्वराज संस्थाओं को स्वच्छता विभागों पर अच्छा खासा पैसा खर्च किया जाता है। बावजूद इसके दिग्रस शहर की जनता नगर पालिका प्रशासन की कमजोर या यूं कहे कामचोर कार्यप्रणाली से त्रस्त है। आइए आपको दिखाते हैं ये खस्ता हाल पुराना पुल है, तो जिससे गुजरना पहले ही राहगीरों के लिए किसी चुनौती से कम नहीं है। ऐसे में अक्सर इस पुल के दोनों बाजू लावारिस पशुओं, जानवरों के साथ ही पुल पर पालतू मवेशियों का झुंड डेरा जमाए नजर आता है। इस पुल से गुजरना कितना मुश्किल हो चुका है, इसका अंदाजा इस वीडियो फुटेज से लगाना आसान है। ऐसा नहीं है कि पुल के इस पार या उस पार रहने वाले जनप्रतिनिधि इस समस्या से वाकिफ नहीं है। समस्या यह है कि पुल और गंदगी की यह समस्या उनकी इच्छा शक्ति का हिस्सा नहीं है। यही वजह है कि संबंधित प्रशासन स्वास्थ्य और स्वच्छता की ओर अनदेखी कर गहरी नींद में सो रहा है, जबकि इसका खामियाजा शहर की जनता को उठाना पड़ रहा है। मोतीनगर परिसर की ज्यादातर गलियों में नालियों में गंदगी और कचरे का अंबर लगा हुआ है। वहीं मोतीनगर से सटे नदी किनारे वाला परिसर सहित आरानी बाईपास रोड भी अब कचरा केंद्र में तब्दील होता जा रहा है। इस समस्या पर स्थानीय नगर सेवक सैयद अकरम ने बताया कि ऑक्सीलाइफ टेक्नोलॉजी नामक संस्था से जुड़े ठेकेदारों पे शहर के कचरा व्यवस्थापन का जिम्मा है। शहर का कचरा इकट्ठा कर उसे कचरा गाड़ी से शहर से दो किलोमीटर की दूरी पर डंपिंग यार्ड में डालने के लिए कचरा वाहन से किराए लेकर वाहनों के ईंधन का किराया भी नगर पालिका प्रशासन द्वारा दिया जाता है। बावजूद इसके शहर के विभिन्न इलाके गंदगी की चपेट में है। वहीं नदी किनारे गंदगी का अंबार घटने की बजाय बढ़ रहा है। इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि पालिका प्रशासन की ढीली कार्य प्रणाली का नतीजा है कि कचरा व्यवस्थापन का काम कर रही एजेंसी की लापरवाही में कोई सुधार नहीं है, जिसका खामियाजा शहर की जनता को चुकाना पड़ रहा है। BCN news के लिए जुबेर खान की रिपोर्ट।